सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा, जेंग और यून लो मिलकर तियानवे को मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसे हरा नहीं पाते। तभी तियानवे उन्हें छोड़कर बेदी सिटी के हार्ट क्रिस्टल्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए चला जाता है और यह भी बात यून लो को भी पता चल गई थी, इसीलिए वो दोनों जोगे की यून के घर जाकर टेलीपोर्टेशन फॉर्मेशन को बंद करते हैं और फिर तियानवे को रोकने के लिए जाते हैं, जहाँ वो तियानवे को मार देते हैं। लेकिन मरने से पहले तियानवे क्रिस्टल को डिस्ट्रॉय कर देता है, जिससे सिटी का बैरियर हट जाता है। फिर अब हम जेंग और यून लो को देखते हैं जो टूटे हुए क्रिस्टल्स के पास ही थे, जिसे देखकर यून लो उदास थी, लेकिन तभी उसे याद आता है कि सिटी का बैरियर टूट गया है, इसलिए उसे सिटी के डीमंस से बचना होगा। ये सोचकर वो वहाँ से बॉर्डर की ओर चली जाती है, लेकिन वो जेंग को वहीं छोड़कर जा रही थी। जेंग चिल्लाकर उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो नहीं रुकती और वहाँ से चली जाती है। जेंग को भी डीमन से लड़ने और सोल्जर्स की मदद करने के लिए लड़ाई में जाना था, इसीलिए वहाँ जाने के लिए आसपास देखता है तो उसे एक फ्लाइंग शिप दिखती है। इसके बाद ये सीन यहीं कट हो जाता है। अगले सीन में हम डीमंस को देखते हैं जो इंपीरियल सोल्जर्स पर अटैक कर रहे थे और उनके बीच लड़ाई चल रही थी। जनरल फेई लोंग भी वहीं थे और सभी सोल्जर्स को लीड कर रहे थे। वो लड़ते हुए सभी सोल्जर्स को उनका काम बता रहे थे, लेकिन अब वहाँ बहुत सारे डीमन सोल्जर्स आ गए थे और वो इंपीरियल आर्मी को मार रहे थे, लेकिन फिर भी इंपीरियल आर्मी के सोल्जर्स अपनी पूरी ताकत से लड़ रहे थे। अब हेती भी हवा से सोल्जर्स के ऊपर अटैक करता है, लेकिन तभी यून लो वहां आकर उसके अटैक को रोक लेती है, लेकिन हेती लगातार अटैक कर रहा था। इसके बाद हमें जुकिक्सु और फेलोंग को दिखाया जाता है जो सोल्जर्स के बीच से डीमंस को मार रहे थे। तभी जोकिक्सु फेलोंग के पास आता है और उसे बताता है कि तियानवे जुगे कियुन के बनाए हुए टेलीपोर्टेशन फॉर्मेशन की मदद से सिटी के अंदर घुसा और बेदी सिटी के आर्ट को खत्म कर दिया। जुकिक्सु की बात सुनकर फेलोंग यून लुओ की ओर देखते हुए यू जिक्सु से कहते हैं कि अब हमें सिर्फ यून लुओ ही बचा सकती है। आज बेदी सिटी में जिंदगी और मौत की लड़ाई चल रही है। यून लो अपने आगे के सभी डीमंस को मारने के लिए अपने सोल्जर्स को देखती है तो उसे सभी सोल्जर्स घायल और डरे हुए दिखते हैं। इसीलिए अब यून लुओ सभी सोल्जर्स से कहती है कि बेदी सिटी के मिलिट्री लॉ के आर्टिकल वन में लिखा है कि मिलिट्री सोल्जर्स को हमेशा डीमन से लड़कर बेदी सिटी को बचाना है और ईस्टर्न रीजन को प्रोटेक्ट करना है। वो सभी से कहती है कि अपनी पूरी ताकत से डीमंस के पीछे हटने तक उनसे लड़ो। ये सुनकर सभी सोल्जर्स फिर से जोश में आ जाते हैं और साथ मिलकर फिर से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब फेई लोग अपने एरो से डीमंस पर अटैक करते हैं और उनका एरो एक के बाद एक डीमन सोल्जर्स को मारकर आगे बढ़ रहा था। तभी हेती अपने अटैक से उस एरो को रोकता है और सभी से कहता है कि देखते हैं कि तुम कितनी देर और लड़ सकते हो। ये कहकर हेती अपने नेटल ट्रू एसेंस की मदद से डीमन डिवाइन फ्लेम से बनाता है। वो कहता है कि मैंने तियानवे से वादा किया है कि मैं सभी इंसानों को भी उसके पास भेजूंगा। ये कहकर हेती अपनी डिवाइन फ्लेम्स से सिटी के ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन तभी जेंग इंपीरियल आर्मी की एयरफोर्स को लेकर वहां जाता है। एयरफोर्स का बड़ा शिप अपनी कैनन से डिस्ट्रॉय फ्लेम्स पर अटैक करता है, लेकिन वो सभी डिवाइन फ्लेम को डिस्ट्रॉय नहीं कर पा रहा था। इसीलिए अब यून लो अपने सभी सोल्जर्स को बचाने के लिए एक बहुत बड़ा बैरियर बना देती है। जेंग अब शिप से उतरकर जनरल फेलोंग के पास आता है और फेलोंग को बताता है कि तियानवेई ने अपनी जिंदगी गंवाकर बेदी सिटी के आर्ट को डिस्ट्रॉय कर दिया, हम उसे सही वक्त पर नहीं रोक सके। जेंग की बात सुनकर फेलोंग उसे कहते हैं कि जो किक्सू ने मुझे सब कुछ बता दिया है, लेकिन अभी डीमन किंग हेती ने अपने नेटल ट्रू एसेंस से डिवाइन फ्लेम से रिलीज की है। हेती ने अपनी डिवाइन डीमन फायर फ्लेम्स से सभी के ऊपर अटैक किया था और एक बार जब ये अटैक शुरू हो जाता है तो इसे रोकना बहुत मुश्किल होता है। फेलोंग कहते हैं कि अब बस यून लुओ ही सिटी को डेमोनिक फ्लेम्स से बचा सकती है। इसके बाद फेलोंग जेंग से कहते हैं कि क्या तुम ईस्टर्न रीजन को प्रोटेक्ट करने में हमारी मदद करने के लिए तैयार हो? तो अब जेंग फेलोंग के सामने सर झुकाकर उनसे कहता है कि मैं आपके हर ऑर्डर को मानने के लिए तैयार हूँ। तो फेलोंग उससे कहते हैं कि मैं यून लुओ की सेफ्टी को तुम्हारे ऊपर छोड़ रहा हूँ। ये सुनकर जेंग फेलोंग का ऑर्डर मान लेता है, लेकिन अब जेंग फेलोंग और जो किक्सू से कहता है कि मैं आपसे कुछ उधार लेना चाहता हूँ। ये सुनकर फेलोंग और जिकिक्सू चौंक जाते हैं और तभी ये सीन यही कट हो जाता है। फिर हमें यून लो को दिखाया जाता है जो डेमोनिक फ्लेम्स को रोकने के लिए बैरियर बनाए हुए थे, लेकिन बैरियर बहुत बड़ा था और उसे बनाए रखने के लिए बहुत ज्यादा पावर यूज हो रही थी, जिससे अब यून लो कमजोर हो गई थी और उसके मुंह से ब्लड भी निकल रहा था। यून लो लगातार होते हुए अटैक को नहीं रोक पा रही थी और अब एक फायर बॉल से उसका बैरियर टूट जाता है, जिससे वो बेहोशी की हालत में नीचे गिरने लगती है। लेकिन तभी जेंग वहां जाता है और यून लो को पकड़कर अपने फ्लाइंग शिप में ले आता है। वो यून लो से कहता है कि क्या तुम पागल हो जो इतना बड़ा बैरियर अकेले बनाकर रख रही हो? अगर तुम्हारा ट्रू एसेंस खत्म हो गया तो तुम मर गई होती। जेंग की बात सुनकर यून लो से कहती है कि मेरा जन्म बेदी सिटी के लिए हुआ है, इसीलिए इसको प्रोटेक्ट करना मेरी ड्यूटी है। यून लो का ट्रू एसेंस खत्म हो चुका था, वो बहुत ज्यादा कमजोर हो चुकी थी और बोल भी नहीं पा रही थी, इसीलिए जेंग उसे शिप पर लेटा देता है और एक रेड क्लाउड पिल खिला देता है जिससे वो जल्दी ठीक हो सके। अब जेंग यून लो को वहीं छोड़कर हेती की ओर देखता है। हेती यून लो को मारना चाहता था, इसीलिए वो फिर से जेंग के शिप के ऊपर अटैक करता है। वो अपने ट्रू एसेंस से एक ईगल को जेंग पर अटैक करने के लिए भेजता है। जेंग यून लो से कहता है कि तुम बेदी सिटी को प्रोटेक्ट करो, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। यह कहकर जेंग हेती की ओर छलांग लगाता है और जनरल फेलोंग और जो किक्सो को इशारा करता है, जिसे देखकर जो किक्सो अपने इल्यूजनरी ड्रैगन फिस्ट से एक ड्रैगन को जेंग के पास भेजता है और साथ में जनरल फेलोंग अपने शॉकिंग एरो को जेंग के पास भेजते हैं। जेंग तक पहुंचने से पहले जो किक्सो का ड्रैगन फेलोंग के एरो को अपने मुंह में ले लेता है। अब जेंग भी ड्रैगन के ऊपर सवार हो जाता है और अपने पंच से ईगल पर वार करता है, जिससे वहाँ एक बहुत बड़ा फायर बॉल बन जाता है और बड़ा ब्लास्ट होने वाला होता है। लेकिन तभी जेंग उस फायर बॉल से बाहर आ जाता है और अपने डेमोनिक इल्यूजनरी ड्रैगन फिस्ट से हेती को पंच मारता है, जिसकी वजह से हेती उड़कर पीछे वाले बादलों में चला जाता है और जेंग भी ज़मीन पर आ जाता है। लेकिन अब फिर से आवाज़ आती है और वो कहता है कि तुम इतनी आसानी से मुझे नहीं मार सकते। ये कहकर आसानी से एक टोर्नेडो बनाता है और उसे यून लो वाले शिप के ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है। जेंग टोर्नेडो को देखता है और यून लो को बचाने के लिए सोचता है कि अब मुझे वो मुँह ट्राई करना पड़ेगा। ये सोचकर जेंग टोर्नेडो के बादलों के अंदर चला जाता है। तभी यून लो जेंग को वहाँ जाते हुए देख लेती है और उसे रोकने के लिए उसके पीछे जाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी हेती उसके रास्ते में आकर उसे रोक लेता है। जेंग की एलिक्सियर पिल की वजह से यून लो रिकवर हो गई थी और लड़ने के लिए भी तैयार थी। हेती उससे कहता है कि आओ अब इस लड़ाई को यहीं खत्म करें, लेकिन अब यून लो को जेंग की फ़िक्र हो रही थी। वहीं दूसरी ओर जेंग टोर्नेडो के अंदर था और हेती के ट्रू एसेंस को एब्जॉर्ब करने की कोशिश कर रहा था। हेती का अटैक जिसे हेवनली डीमन डिवाइन फ्लेम कहते थे, वो एक ट्रू एसेंस था और वो एक फ्लेम के रूप में था, इसीलिए जेंग उस फ्लेम से अपनी बॉडी को रिफाइन करने की कोशिश करता है, जिससे वो फ्लेम भी खत्म हो सकती थी और जेंग भी पावरफुल हो सकता था। लेकिन डीमन डिवाइन फ्लेम का ट्रू एसेंस बहुत ज़्यादा पावरफुल था। जेंग को पता नहीं था कि superior one weapon refinement technique से वो इस एसेंस को रिफाइन और एब्जॉर्ब भी कर सकेगा या नहीं, लेकिन वो रिस्क लेता है क्योंकि उसे यूनलो और बेदी सिटी को बचाना था। इसीलिए अब जेंग अपनी सुपीरियर वन की वेपन रिफाइनमेंट टेक्निक को कल्टीवेट करना शुरू कर देता है और अपने कॉन्शियसनेस स्पेस में चला जाता है। लेकिन वो एसेंस बहुत ज़्यादा पावरफुल था, इसीलिए उससे जेंग को तकलीफ़ हो रही थी। दूसरी ओर यून लुओ हेती से लड़ रही थी, लेकिन वो हेती को नहीं रोक पाती क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी। उसके बैरियर अब बहुत कमज़ोर थे और हेती उन्हें बहुत आसानी से तोड़ रहा था। वो यून लुओ को मारकर नीचे गिरा देता है और सभी से कहता है कि अब हम डीमंस एक साथ मिलकर दुनिया के ऊपर राज करेंगे। लेकिन तभी हमें दिखाया जाता है कि जेंग हेती का ट्रू एसेंस अपनी बॉडी में एसो कर रहा था, जिससे वहाँ के काले बादल हट जाते हैं और सब लोगों को सूरज की रोशनी दिखने लग गई थी। ये देखकर हेती जेंग को रोकने के लिए जाने लगता है, लेकिन तभी यून लो उसके सामने आ जाती है और उसे अपने साथ असुरा हेल में लेकर चली जाती है, जो उसकी एक अलग दुनिया थी जहाँ से कोई बाहर नहीं आ सकता था। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।
गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.